आस्वट आइंस हर मुद्दे पर आपकी आवाज उठाती है सीधे आप तक पहुचाती है राष्टी राजधानी छेत नए दिल्ली से प्रसारित आप सिर्फ देखती रहे है मेरी ख़बर पर नमस्कार मैं हुँ लाजचन सोनी आस्वट आइंस में आप सभी का स्वागत है इस वक्त भारत भर में या हलचल देखी जा रही है कि लड़का और लड़कियों के लिए आप पो इसलिए बता रहा हूं कि आप समझ सकते हैं कि भारा सरकार लड़का और लड़कियों की साधी बिवा के लिए 18 से 21 वर्ष करने की पहल चल रही है कुछ लोगों का राह है कि ठीक है और कुछ आम जनता का या राह है कि लड़की का बिवा जल्दी कर देनी चाहिए इस अंतराल पर भारत सरकार लड़का लड़किवे की बिवा को लेकर पवित्र बंद्र में बनने से पहले और नई घर बसाने से पहले या उम्र होना बहुत जरूरी है 18 से 21 वर्ष जो समाजिक वातरों में तालमेल बिठाने में समय मिलेगा और लड़का लड़की पढ़ लिखकर कुछ नई सोच के साथ अपना घर बसा सकती हैं या खुद सोचने की परिकिरिया में खुद पर निर्फर रहेंगे अब जल्दी भार सरकार इस आकड़ को लेकर सामने आएगी और सभी समाजिक पटल पर रख देगी देखिए रिटायर फोजी राजिस गुपता जी के खास रिपोर्ट हमारे देश में भारत सरकार ने जो लड़कियों की उम्र 21 साल के बारे में जो सोचा है ने लिया है वो वास्तों में एक बहुत ही बड़ी चीज है और उसके कई मतलब हैं कई उसके माइने हैं और कई उसके पीछे गुड़ छुपे हुए हैं लगभग 43 साल बात जो ये बाते सामने आई हैं उन बातों में हमारी सरकार ने इसका निर्णे ऐसे ही नहीं लिया कई तरहें की प्रतनिदियों से बात करके सामाजिक संक्ठनों से बात करके बेविनार करके टास्क फोर्स बनाके कई जगाओं से विचारों को कलेक्शन करके इखटा करके जब ये सब बाते ली गई हैं तो हमारा जो एडल्क्स वैस की जो आईउ 18 साल है वो हमारे लड़के और लड़कियों दोनों की 18 साल है लटकों की 18 साल वैयस होने के बाद जूद भी साधी की उमर 21 साल थी और लडकियों की 18 साल थी इस बीच के difference को कम करने के लिए जोई निर्णे लिया गया है बास्तों में सामाजिक डायतों को देखते हुए परवार के डायतों को देखते हुए आज की आधिनिक जिंदिगी को देखते हुए बहुत ही साइन निर्णा है भरत सरकार के इस निर्णाय से उन बच्चियों को उन लड़कियों को एक नई नई चीजें और सीखने का मुखा मिलेगा उनका जो बोधिक विकास है वो होगा उनका सामाजिक विकास है वो भी होगा साथ इसाथ परवार को पालने के लिए जो उनको जरूरी काईदे नियम समझने हैं वो भी समझने का मुक्ता मिलेगा अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए भी उनको पूरा मुक्ता मिलेगा और देखा जाए तो समाज के दायुत को एक पुल की तरह बांधने के लिए कि Это का करेंगे के का काम करेंगे विल्डिंग मटेयल का का म करेंगे फुल बनाने में जो हमारे सामीर द्रबारब बर गई को एक तुल के रूप में बांध के रखने में बहुत ही सफलता देगा भास्तों में भारत सरकार की यो देन है बहुत ही उच्छ सोच है उच्छ कोट की सोच है और इस तरह के चीजों को जब भी इस रेशन किया जाता है एनालिसिस की जाती है तभी ये सब चीजें सामने आती हैं और आप तो देखी रहे होंगे कि हमारे देश में जो पहले बाल प्रता थी उसको कैसे धीरे-धीरे लेके अनालिसिस करके आज उसको जो है मोडिफाइड करके अपग्रेट करके आज जो 21 साल की रखी गई है लड़कियों की और लड़कों की तो ये अनपातिक देखा जाए तो बहुत ही सटीक है और इस उम्र में काफी लोग जो है बोधिक विकास में आ जाते हैं और उनको इतना समय मिल जाता है कि वो हर जगह अपना ताल में बठाने में सच्चम होते हैं वास्ताव में इस उपलक्ष में हम भारत सरकार को हार्दिक बधाईयां और सुपकामनाई देते हैं कि ऐसे ही वो और जगहा इस परवार को इस समाज को इस संस्क्रति को भारत की को और उत् रद्दो बदल करने में अगर हमारे समाज में परवर्तन होता है, हमारी सोच में परवर्तन होता है, देश का विकास होता है, तो बास्तों में ये बहुत ही जो है एक अच्छी चीज है और इसकी तारीफे करने में हमको पीछे नहीं रहना चाहिए, इस खुसियों में हमको ता लीव जाके आगे चलना चाहिए जाए हिंज जाए भारत राजेश गुपता एसी सेफ नेस्टन टीम नेमबर नई दिल्ली नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकोन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकर्स मिल जाए धन बात